जिला पुलिस कुरूप शेतर ने मोटर सेकल चोरी की वारदातों पर कारवाई करते हुए मोटर सेकल चोरी करने के एक आरोपी को गिरिफ्तार किया है। जानकारी देते हुए पुलिस प्रोक्ता नरीश सागवार ने बताया कि एक अपरेल दोजार तेईस को थाना शाबाद में दिया अपनी शिकायत में सुरेश कुमार पुतरादे शाम शर्मा वासी महला खत्रवडा शाबाद ने बताया कि दो मार्च को उसने अपनी मोटर सेकल नमबर HR 78C212 को घर के बार खड़ा किया था जब वे कुछ देर के बाद घर से बाहर आया तो उसकी मोटर सेकल वहां नहीं मिली जिसको कोई नाम पता नाम आलुम चोर चोरी करके ले गया जिसकी शिकायत पर थाना शाबाद में मामला दर्जकर के जांच पुलिस चोकिश श शक्ति की टीम ने मोटर सेकल चोरी करने के आरोब में सतनाम सिंग पुतर हरमेल सिंग वासी फदेगर थाना पंजोकरा को गिरुफतार कर लिया आरोपी से चोरी की गई आठ मोटर सेकल ब्रामत की गई आरोपी को मानने अदालत में पेशकर के अदालत के आदेश से कारागा की एक मोटरसाइकल वर्स- के इसको हमने मॉटसेगल्स भी में गिर्फतार किया पिछले कईました से इंफर्मेशन थी के मोटसेकल चोरी करता है और जो पंजाब की साइड और इदर बेचने का प्रयास कर रहा है जो इसको हमारी टीम जिसमें सब इंस्पेक्टर कुलाव एसाई सत्विंदर इनकी टीम ने इसको काबू किया काबू करके शाबाद से मोटसेकल चोरी में अभी इसको गरतार किया है और करीब आठ मोटसेकल जो है वो बरामद की गई है और एक इसका साती दल जो अभी कुछ दिन पहले ही किसी कारण से उसकी डेथ हो चुकी है वो भी इसके साथ मोटसेल चोरी में सलिप था जो की पंजाब का रहने वाड़ा था अभी ये अकेला ही गर बोलिस तार है और आज इसको कोड पेश करके पुलिस रिमांट पे लेंगे पर ले करके और इस तहर तक जाए जाएगा कि ये कब से चोरी कर रहा है इसकी प्रिश्भूमी क्या है और ये कहा कहा किसकी साथ जुड़ा हुआ है कहां पेश का मोटसेटल बेचने का प्लाइन और क्या यह किसी बड़े गिरो के साथ जुड़ा हुआ है इस सब चीज को खंगाला जाएगा और पुलिस पे रिमांड पे लेकर जहां जहां से इसने बाइक चोरी की है उन सभी जगह पर इसको ले जाएजाए जाए ज़े अभी तक तो यह चीज नहीं सामने आई बाकि रिक कोड़ देखकर ही फाइनल ही बता चलेगा पुलिस रिमांड के पाद के क्या इसके अपर और कुछ करेंगा उमर कितनी है